किसान बाई नमस्कार किसान बाई मैउत कर्षपन्डे क्रिसिफाईयाप मैं आपका सवालत करता हूं किसान बाई आप इसा देख रहे हैं कि अभर्णी किसान्बाई शामावत ठोरी यानि आप धान के कटाई होगी और रवी शिजन में काफी किसान बाई लोग गिहूं के जयसे आपको बहुत सारा विमारिया हैं जो कि आप लगा देतें पता भी निले चलता और आपके खेत में लग जाता है तो उसमें एक बड़ी चीज है कि आपको पहले बीज का आप चाहते हैं कि कोई विमारी आपकी खेत में लगे ही ना उसके लिए आपको बीज बोई करने से पहले बीज की उपचार करना होता है आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि गिहूं का बीज कैसे उपचार करते हैं किस니न भाई आपको बीज उप्चार करने के लिए जैसे मैं गिहुं को गिहुं का भीज अगर उप्चार करते हैं तो आपको 1kg के लिए एक किल्बीज के लिए एक दुपा जैसे साफ कर सकते कर और बिश कर सकते हैं यूज करना होता है दो गरामत्य आधिक आधि पर आपको मैं और बता दूर्ट है इसका इक किलो बीज के लिए दो गराम क्रबेंडाजीम अगरी के लिए बात दो गराम भीक्क फणकी अब goes आधि आज मैं आपको बता रहा हूं कर्बेंडा जिम से बीज को उपचार कैसे करते हैं किसानवाई जैसे आप देख रहे हैं यह ग्यों का बीज है यह मैं सबसे पहले इसको चार करने के लिए आपको कोई कंटेनर में इसको रख लेना होगा इसको रखने के बाद आप इस पर थोड़ा सा पानी का पानी का भूल लेंगे आप इसको गीला कर सकते हैं तक गीला कर सकते के अपर मेध के बाद के सीड को एक बार अच्छा से मिला लेना है इसान में मिलाने के बाद मिलाने के बाद इसको आपको कुछ समय के लिए अनी आधा से घंटा के लिए छाओं में रखना चाहिए ताकि जो भी आप chemical लगाए हैं उसमें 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 लेयर सा बन जाए ऐसे लगाने से ऐसे करने से सूख जाता है तो उसका दवा का असर काफी टैम तक रहता है और बीजुबचार करने से में आपको बता दू काफी सारी फैदें हैं इससे आपको फफोंजोनिक बीमारी नह बीजुबचार करने से किसान भाई अगर बीज जनीती बीमारी है और मिर्दा जनीती बीमारी है यानि मिर्दा में भी फंगस है लगा हुआ है और आपको नहीं पाता है और आप बीजुबचार कर दिये तो उसका इंफेक्शन आपको बीज तक नहीं आता है उसके जन्मिन से कि आप वीडियो प्चार करें और अपने उपज बढ़ाएं और भी कोई वीडियो देखना चाहते हैं तो आप कमेंट बाक्स में जरूरू बताएं क्रिसिफाई आपका वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यबाद